आप लोगों को यह तो पता होगा कि हाट अटाइक जो होता है वो एक बेसिकली इमेर्जंटी सिचुईशन है खतरनाक सी जान लेवा सिचुईशन है और आपको भुत जरूरी होता है अर्जंट एमिजिएटीट UP लेना heart attack के case में same चीज same चीज माइने रखती है heart failure में भी जी हां heart attack और heart failure ये दो अलग चीजें हैं दो अलग important चीजें जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए heart attack क्या है heart failure क्या है देखिए heart attack तब होता है जब heart के किसी एक हिस्से को जाने वाली खून की नस कमजोर हो जाए और heart attack में जानका खत्रा इसलिए होता है खून की नस में blockage आजाए तो आगे खून नहीं जाएगा और आगे खून की कमी के चलते heart की जो उस हिस्से की काम करने की शमता है उस हिस्से में जो cells है जो muscle है heart की वो मरने लगेगी सो myocardial damage होने लगता है heart attack में और damage के वज़े से दर्ब पसीना घवराट एक्सेटरा एक्सेटरा आपको होता है लेकिन heart failure में यह सब होना जरूरी नहीं है heart attack के बाद heart failure आ सकता है second stage में है यह क्या होगा है हाट अटैक के बाद second stage में heart failure आ सकता है और heart failure जो है heart attack से भी जादा खतरना हाट अटैक से भी खतरनाख चीज़ है heart failure जी हाँ क्योंकि heart failure में heart की power ही कमजोर हो जाती है मान लीजिए आप अपने काम कर पा रहे हैं लेकिन किसी एक बिमारी के वज़े से आप अपना जो काम है जो भी आप मान लीजिए आप आप athlete हैं आप body बनाते हैं आप swimmer हैं आप sports person है या आपका even कुछ नहीं भी तो घर के काम आप कर लेते हैं लेकिन किसी कारण वश अब ये हो गया है कि आप घर के कारण नहीं कर पा रहे हैं तो दिकत ज़ादा नहीं होगी हारिकन हाट अगर काम नहीं कर रहा हैं तो आप को बहुत ज़ादी दिकत हो जाएगी को कि हाथ के बगायर इत्स वेरे वरेए इस जादा पिरल्पिन हो जाएगा और इसलिए heart attack is more dangerous than heart failure than any other thing so heart attack is really dangerous thing heart failure is more dangerous than heart attack remember that okay